नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों फाइनली नीट परीक्षा 2024 के एग्जाम पोस्टपोन को लेकर के जो बड़ी अपडेट सामने आ रही है उसके बारे में आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि लोकसभा इलेक्शन यहाँ पे फिलहाल रनिंग में है। लोकसभा इलेक्शन को देखते हुए यहाँ पे जो है नीट का जो आयोजन है वो यहाँ पे 5 मई 2024 को होगा या फिर नहीं, ऐसा जो कन्फ्यूज़न है वो छात्रों के मन में है। तो ऐसे में आज के इस वीडियो में सारे के सारी अपडेट देखने वाले हैं कि क्या नीट परीक्षा एग्जाम पोस्टपोन्ड होगी या फिर नहीं। सो गाइस, चैनल पर अगर आप नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। नीट परीक्षा से रिलेटेड आपको सारी की सारी अपडेट मिलती रहेगी। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर लीजिए। यहाँ से आप अब एक अपडेट मैं आपको एक दिखा देता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हैं, हर साल नीट परीक्षा के बारे में सबसे आम सवालों में से एक यह भी सवाल है कि क्या नीट यूजी 2024 स्थगित किया जाएगा या फिर नहीं। हालांकि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए 5 मई को 25 लाख से अधिक मेडिकल छात्रों के लिए neet 2024 परीक्षा का आयोजित आयोजन जो है करने वाला है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नीट यूजी 2024 परीक्षा बिल्कुल योजना के अनुसार होगी, यानी कि आपकी जो परीक्षा है वो 5 मई को ही होने वाली है। लोकसभा इलेक्शन का इसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं रहने वाला। 19 अप्रैल से 1 जून तक चलने वाले 7 चरणों में होने वाले लोकसभा चुनाव के साथ नीट यूजी 2024 के भाग्य के बारे में चिंताएं स्वाभाविक हैं। हालांकि एनटीए के करीबी सूत्रों से मिली जानकारी से पता चला है कि परीक्षा जो है आपकी पोस्टपोन बिल्कुल भी नहीं होने वाली है, क्योंकि यह किसी भी मतदान की तारीखों से मेल नहीं खाती। हालांकि जो 5 मई है वहाँ पे कोई भी लोकसभा इलेक्शन नहीं है, तो आपकी जो एग्ज़ाम है वो 99% 5 मई को ही होने वाली है। इसके अलावा अगर आप सोशल मीडिया पे कोई भी अपडेट देख पा रहे हैं कि आपकी एग्ज़ाम पोस्टपोन होगी, इस प्रकार से ये होगा वो होगा, तो बिल्कुल से फेक है। रियल और ऑथेंटिकेशन जो अपडेट है आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। अपडेट जो है फिलहाल वो यही है कि आपकी जो नीट का जो आयोजन है वो 5 मई 2024 को होने वाला है। 28 या फिर 29 अप्रैल तक आपको यहाँ पे एडमिट कार्ड भी जो है देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट वीक में आपको एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा, तो एडमिट कार्ड से रिलेटेड भी आपको सारी की सारी अपडेट इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। बिल्कुल भी आप जो है घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप जो है अपनी तैयारी में लगे रहिए। आयोजन जो है नीट का वो 5 मई 2024 को ही होने वाला है। तो इसी प्रकार की अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। तो चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्यारा सा लाइक कर लीजिए। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट हो एग्जाम से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें पूछ भी सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।